आज हम कक्षा 9 का अध्याय 1 संख्या पद्धति की शुरुआत करने जा रहे हैं। सबसे पहले इस पाठ की हम कुछ महत्वपूर्ण परिभाषाओं को जानेंगे, उसके बाद में हम इस पाठ की प्रश्नावली पर जाएंगे। देखिए, सबसे पहली परिभाषा आपकी आएगी कि अंक क्या है, संख्या किसे कहते हैं, प्राकृत संख्या, पूर्ण संख्या, पूर्णांक, परिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या और वास्तविक संख्या क्या होती है। ये सब जानने के बाद में हम अगले पार्ट में इसकी प्रश्नावली के ऊपर जाएंगे। देखिए, अंक किसे कहते हैं? जीरो, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और ये नौ, ये आपके अंक है। ठीक है, तो संख्याओं को दर्शाने के लिए हम जिन चिन्हों का उपयोग करते हैं उन्हें ही हम अंक कहते हैं। आप इसकी परिभाषा दे सकते हैं कि संख्याओं को दर्शाने के लिए हम जिन चिन्हों का उपयोग करते हैं उन्हें हम अंक कहते हैं। ठीक है, और गणित में अंक कितने हैं? पूरे दस अंक है। ठीक है, अब देखते हैं संख्या। संख्या किसे कहते हैं? जैसे ये बारह, पच्चीस, पैंतालीस, पाँच, सात, नौ, ये सारी क्या है? ये भी, ये देखिए पाँच, सात और नौ अंक भी है और संख्या भी है। ठीक है, पर बारह क्या है? अंक नहीं है, ये संख्या है। तो संख्या की परिभाषा किस प्रकार देंगे आप कि वहाँ अंक गणितीय मान जिसका उपयोग हम गिनने में, मापने में या नामकरण करने में करते हैं उसे हम संख्या कहते हैं। ठीक है, या फिर शॉर्टकट में आप इसको इस तरह भी कह सकते हैं कि अंकों की सहायता से जिन्हें प्रदर्शित किया जा सक जाता है उन्हें संख्या कहते हैं। किसे कहेंगे संख्या? अंकों की सहायता से जिन्हें व्यक्त किया जाता है या प्रदर्शित किया जाता है उन्हें संख्या कहते हैं। क्लियर है? अंक और संख्या दोनों चीज क्लियर हो गई है। देखिए, अंक ऐसा है कि इनकी सहायता से हम संख्याओं को प्रदर्शित करेंगे। ठीक है, दोनों की एक दूसरे से रिलेटिव आप परिभाषा दे सकते हैं। अब देखते हैं हम प्राकृत संख्या। देखिए, प्राकृत संख्या वास्तव में यह है जहां से हम गिनती स्टार्ट करते हैं, जहां से हमारी काउंटिंग नंबर शुरू होती है। जैसे आपको मैं गिनती बोलने के लिए कहूं तो आप कहां से स्टार्ट करेंगे? एक से। ठीक है, तो उसी प्रकार जो संख्या है एक से आरंभ होती है, ये दो, तीन, चार, पाँच डे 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 चलती रहती है। ठीक है, तो वे संख्याएं जो एक से आरंभ होती है उन संख्याओं को क्या कहते हैं? प्राकृत संख्या कहते हैं।
ठीक है, प्राकृत संख्या किन्हें कहेंगे? कि वे संख्या है जो एक से आरंभ होती है। अच्छा, ये समाप्त कहाँ पर होती है? तो ये समाप्त कभी नहीं हो सकती, इसलिए इन्हें कहेंगे अनंत। ठीक है, तो प्राकृत संख्याएं एक से तो स्टार्ट होती है और अनंत पर समाप्त होती है। तो अब इसकी परिभाषा कैसे देंगे आप कि वे संख्याएं जो एक से आरंभ होती है और अनंत पर समाप्त होती है, उन संख्याओं को हम प्राकृत संख्या कहते हैं। ठीक है, अब देखते हैं पूर्ण संख्या। ये जो प्राकृत संख्या का समूह है आपका, एक, दो, तीन, चार, पाँच, डैश अनंत तक, ये कौन सी संख्याओं का समूह है? प्राकृत संख्याओं का। ठीक है, और यदि इन प्राकृत संख्या के समूह में हम जीरो और जोड़ दे तो ये संख्या का समूह आपका कहलाएगा पूर्ण संख्या। ठीक है, तो परिभाषा किस तरह से देंगे कि वे संख्याएं जो शून्य से आरंभ होती है और अनंत पर समाप्त होती है, उन संख्याओं को हम पूर्ण संख्या कहते हैं। या फिर आप प्राकृत संख्या की डेफिनेशन से भी इसकी परिभाषा दे सकते हैं। यदि हम प्राकृत संख्या के समूह में, यदि हम प्राकृत संख्या के समूह में जीरो को और जोड़ ले या जीरो को और मिला ले तो वहां समूह आपका क्या कहलाएगा? पूर्ण संख्या कहलाएगा। ठीक है, अभी तक हमने चार परिभाषाएं देखी, अंक, संख्या, प्राकृत संख्या, पूर्ण संख्या। अंक किसे कहते हैं कि वे चिन्ह जिनकी सहायता से हम संख्याओं को प्रदर्शित करते हैं उन्हें अंक कहते हैं। और अंक कितने हैं टोटल? तो दस आपके अंक हैं। और इसके आगे फिर देखिए हमने संख्या किसे कहते हैं, वहाँ अंक गणितीय मान जिसका उपयोग हम मापने में, गिनने में और नामकरण करने में करते हैं, उन्हें हम संख्याएं कहते हैं। या फिर अंक की सहायता से, अंक की सहायता से जिन्हें हम प्रदर्शित करते हैं उन्हें ही हम क्या कहते हैं? संख्या कहते हैं। फिर जिसके बाद देखिए हमने प्राकृत संख्या, वे संख्याएं जो एक से आरंभ होती है और अनंत पर समाप्त होती है, उन संख्याओं को प्राकृत संख्या कहते हैं। ठीक है, इसके बाद में देखा हमने पूर्ण संख्या, वे संख्याएं जो शून्य से आरंभ होती है और अनंत पर समाप्त होती है, उन संख्याओं को हम पूर्ण संख्या कहते हैं। या फिर यदि हम प्राकृत संख्या के समूह में शून्य को और जोड़ दे तो वहां पूर्ण संख्या कहलाती है। ठीक है, अब यहां से आपके दो प्रश्न बन रहे हैं। सबसे छोटी प्राकृत संख्या, ठीक है, सबसे छोटी प्राकृत संख्या। तो देखिए सबसे छोटी प्राकृत संख्या क्या है आपकी? सबसे छोटी प्राकृत संख्या एक है। और यदि मैं कहूँ कि सबसे बड़ी प्राकृत संख्या, तो साहब ज्ञात नहीं है। सबसे बड़ी प्राकृत संख्या कौन सी है? तो ज्ञात नहीं है, यानी कि अनंत है, हमें पता ही नहीं। ठीक है, तो ये प्रश्न आपसे पूछता तो इस प्रकार पूछेगा कि सबसे छोटी प्राकृत संख्या बताइए, तो एक है। और इसी तरह सबसे छोटी पूर्ण संख्या, ठीक है, तो सबसे छोटी पूर्ण संख्या क्या है आपकी? जीरो है। और सबसे बड़ी, तो ये भी हमको ज्ञात नहीं है। ठीक है, और अंक पूरे टोटल कितने हैं? तो दस आपके अंक है। देखिए नौ तो ये हो गए और जीरो और, तो ये पूरे आपके अंक कितने हैं? दस है। इसी प्रकार संख्याओं की तो गिनती नहीं की जा सकती, संख्या तो अनंत होगी। इस तरह से कैसी भी बन सकती है, बारह हजार, ठीक है, पाँच सौ पिचहत्तर, इस तरह से ये भी क्या है आपकी एक संख्या है। ठीक है, तो अब देखते हैं हम आगे पूर्णांक। अब देखिए पूर्णांक किसे कहते हैं। ठीक है, अब पूर्णांक किन्हें कहेंगे? देखिए यदि हमने ये जीरो से प्रारंभ होने वाली संख्याओं को क्या समूह नाम दिया, उन्हें हमने पूर्ण संख्या कहा। तो यदि हम इन पूर्ण संख्याओं के समूह में, यदि हम इन पूर्ण संख्याओं के समूह में ये जो प्राकृत संख्या है इनके ऋणात्मक मान, ऋणात्मक मान कैसे, माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, और ये भी इस तरह कहाँ तक चलेगा, ये भी अनंत तक चलेगा। तो यही आपकी क्या कहलाएगी, आपका पूर्णांक कहलाएगा। तो पूर्णांक किन्हें कहेंगे कि पूर्ण संख्या के समूह में, पूर्ण संख्या के समूह में यदि प्राकृत संख्या के ऋणात्मक मान को और जोड़ दिया जाए तो वहां आपका पूर्णांक कहलाएगा। ठीक है, क्या कहलाएगा पूर्णांक? कि यदि हम पूर्ण संख्या के समूह में प्राकृत संख्या के ऋणात्मक मान को और जोड़ दे या मिला ले तो वहां समूह आपका पूर्णांक कहलाएगा। अब देखिए पूर्णांक में इधर वाला जो चैप्टर है वो आपका कहलाएगा धनात्मक पूर्णांक। ठीक है, यानी कि धन वाली जो संख्या है इधर की वो क्या कहलाएगी आपकी, धनात्मक पूर्णांक। और इधर का ये चैप्टर ऋणात्मक पूर्णांक। ठीक है, ये ऋण वाली संख्या है इसलिए कौन सा कहलाएगा ये, ऋणात्मक पूर्णांक। क्लियर है? तो इस तरह से आपकी पांच परिभाषाएं हो चुकी है। अब देखते हैं परिमेय संख्याएं किन्हें कहते हैं। देखिए देखिए परिमेय संख्या है, वैसे तो आप, आप जानते ही होंगे, पिछली कक्षाओं में भी आपने देख लिया है कि परिमेय संख्याएं क्या होती है, फिर भी दोहरा देते हैं, ठीक है। वे संख्याएं जिन्हें हम p बटा q के रूप में लिख सकते हैं और जहां q बराबरी पर नहीं होता है जीरो, उन संख्याओं को हम परिमेय संख्या कहते हैं, यानी कि बटा वाली संख्या है, ठीक है। चार, तीन बटा चार बटा तीन, तीन बटा पाँच, ये दो भी एक आपकी परिमेय संख्या है क्योंकि इसके बटे में कुछ नहीं है तो एक है, ठीक है। ये एक बटा दो, ये आपकी क्या कौन, कौन सी संख्या कहलाएगी, परिमेय संख्या है, ठीक है। तो परिमेय संख्या की परिभाषा, वे संख्याएं जिन्हें हम p बटा q के रूप में लिख सकते हैं और जहां q बराबर नहीं होता है जीरो, वे संख्याएं आपकी परिमेय संख्याएं कहलाती है। अब देखते हैं अपरिमेय संख्याएं, वे संख्याएं जिन्हें हम p बटा q के रूप में नहीं लिख सकते हैं, ठीक है, p बटा q के रूप में नहीं लिख सकते हैं, उन संख्याओं को हम अपरिमेय संख्या कहते हैं। देखिए जैसे करनी तीन, करनी दो, करनी पाँच, ठीक है, करनी सात, वे संख्याएं आपकी अपरिमेय संख्या कहलाएगी। यानी कि वास्तव में यह है कि जो भी अंडर रूट के अंदर रहेगा यानी करनी के अंदर रहेगा, वे संख्याएं आपकी अपरिमेय संख्या कहलाएगी, ठीक है। अच्छा, क्या वास्तव में सारी करनी में रहने वाली संख्याएं अपरिमेय संख्याएं कहलाएगी? तो ऐसा नहीं है। ये जो करनी चार है, ये करनी से यदि बाहर निकल सकता है तो ये आपकी अपरिमेय नहीं है, फिर क्या बन गई है, परिमेय। पर करनी तीन देखिए ये नहीं निकल सकता, करनी दो नहीं निकल सकता, करनी पाँच, करनी सात, इसलिए आ, ये सारी तो क्या कहलाएगी आपकी अपरिमेय संख्या। पर करनी चार एक क्या है, परिमेय संख्या है, क्योंकि ये दो के रूप में बाहर निकल सकती है, ठीक है। और लास्ट में हमारा है वास्तविक संख्या। देखिए परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या, परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या का समूह, यानी कि दोनों को मिलाकर जो संख्याएं बनती है वो कहलाएगी आपकी वास्तविक संख्याएं। तो परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या के समूह को ही क्या कहते हैं, वास्तविक संख्या कहते हैं, यानी कि रियल नंबर कहते हैं, ठीक है। जैसे इसमें उदाहरण दे दो, दो बट्टा तीन, दो बटा चार, ठीक है, करनी तीन, क्योंकि इसमें परिमेय भी रहेगी और अपरिमेय भी रहेगी। तो देखिए आज हमने किन किन चीज़ों को सीखा। पहले सीखा हमने अंक, अंक जीरो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, पूरे दस अंक है। और यहाँ पर ये पाँच भी संख्या भी है, अंक भी है, पर लेकिन बारह आपकी संख्या है, चूँकि ये अंक की सहायता से बनी है, देख लीजिए, ठीक है। और यहाँ पर ये, ये अंक भी कहलाएगा और संख्या भी कहलाएगा, ठीक है। और अंक की और संख्या में एक विशेष अंतर यह है कि जो अंक है वहाँ स्वतंत्र होता है, यानी कि अकेला होता है, और जो संख्या है उसे बनाने के लिए अंक की आवश्यकता होती है, मतलब ये स्वतंत्र नहीं रहेगी, ये अंक के ऊपर निर्भर रहेगी, ठीक है। फिर हमने देखा प्राकृत संख्या, एक से आरंभ होने वाली संख्या है आपकी, सारी संख्याएं प्राकृत संख्या कहलाएगी। पूर्ण संख्या जीरो से आरंभ होने वाली, तो वे संख्या है जो जीरो से आरंभ होगी वो सारी की सारी संख्याएं आपकी पूर्ण संख्या कहलाएगी, ठीक है। और पूर्णांक वे संख्या है जो, जो पूर्ण संख्या जो है हमारी, उन पूर्ण संख्या के समूह में यदि हम प्राकृत संख्या के ऋणात्मक मान को और जोड़ लें तो ये आपकी पूर्णांक कहलाएगा। और पूर्णांक में दो प्रकार के पूर्णांक है, धनात्मक पूर्णांक और ऋणात्मक पूर्णांक। जो धन वाली संख्या है वो आपकी धनात्मक पूर्णांक, ऋण वाली ऋणात्मक पूर्णांक। परिमेय संख्या जिन्हें हम पी बटा क्यू के रूप में लिखते हैं, दो बटा तीन, चार बटा तीन, तीन बटा पाँच, ठीक है, ये आपकी परिमेय हो गई। इसके बाद में हमने देखा अपरिमेय, जिन्हें हम पी बटा क्यू के रूप में नहीं लिख सकते, ठीक है, और वो क्या कहलाएगी आपकी अपरिमेय। और वास्तविक संख्या, परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या के जो समूह है उन्हें हमने वास्तविक संख्या कहा, ठीक है। अगले वीडियो में हम इसकी प्रश्नावली का अध्ययन करेंगे। जब तक आप इन्हें अच्छे से नोट करिएगा और अच्छे से कंप्लीट करिएगा, ठीक है। अब मिलते हैं अगले वीडियो में।